सो हेलो गाइस, welcome है आपका अपने चैनल techstreet में। सो जो अभी आपने reel देखी, ये आपने Instagram रील्स पे ज़रूर से देखी होगी क्योंकि ये इस टाइम पे वायरल हो रही है। और जो भी वायरल reel होती है मैं उसका tutorial आपके लिए लेके आ जाता हूँ ताकि आप भी अपनी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ के साथ उस reel को बना पाएँ। सो जो भी चैनल पर नया है उससे मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर पहली बार आए हो then subscribe कर देना अगर आप रेगुलर बेसिस पे रील्स के tutorial देखने में इंटरेस्टेड हैं। और बाकी बात रही आज के Like target की, तो वो भी कंप्लीट कर देना। 70+ likes का आज का टारगेट है तो इसे भी कंप्लीट कर देना। बाकी आपकी मर्जी है, 70 से जितना भी ज़्यादा आपको करना है वो आप कर सकते हो। और comment करके ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगती है ताकि मैं और इम्प्रूवमेंट कर पाऊँ और भी जितनी मतलब चीज़ें मैं गलत करता हूँ उसे ठीक कर पाऊँ। तो comment करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लग रही है। सब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सब tutorial को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको Capcut application download कर लेनी है मेरे Telegram channel से, और प्लस आपको वहाँ पे एक VPN देखने के लिए मिल जाएगा। आप कोई सा भी फ्री VPN play store से भी डाउनलोड कर सकते हैं। VPN connect करने के बाद ही इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपनी अगर फ़ोटोज़ के साथ अगर आप बना रहे हो, जैसे मैं तो अपने क्रश की फ़ोटो के साथ बना रहा हूँ, अगर आप अपनी फ़ोटोज़ के साथ बना रहे हैं then यहाँ पे आपको 49 फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना है। 49 फ़ोटोज़ होनी चाहिए। उसका फ्रेम कोई सा भी हम बाद में एडजस्ट करके 9:16 कर देंगे। तो अभी के लिए बस आपको 49 फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर देना है। जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ, जिस भी फोल्डर ने आपने रखी होगी उसमें जाना है और फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में क्लिक करने के बाद आपकी फ़ोटोज़ शो होने लगेंगी और उसके बाद आपको सेलेक्ट कर लेना है 49 फ़ोटोज़ को। तो यहाँ पे जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से आपको भी कर लेना है, मार्क करते रहना है और ये सेलेक्ट होती रहेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइमलाइन में अब हमारी 49 फ़ोटोज़ हो चुकी हैं। तो ऐड पे क्लिक करते ही ये हमारे टाइमलाइन में ऐड हो जाएगी। इसे ऐड करने के बाद अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सो अब बात करते हैं ऑडियो की। तो ऑडियो आपको हमेशा की तरह टेलीग्राम पर देखने के लिए मिल जाएगा, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। अब भी एप्लीकेशन हम यूज़ करते थे तो उसमें बीट का ऑप्शन आता था, मैच बीट का, उसी तरीके से इसमें भी ऑप्शन होता है। सबसे पहले ऐड ऑडियो पे क्लिक करो, then अपने ऑडियो को इंपोर्ट कर लेना, टेलीग्राम से डाउनलोड करना है, फिर से बता दिया मैंने। उसके बाद इसे जूम करो, जितना टाइमलाइन जूम हो सके उतना आपको जूम करना है। जूम करने के बाद इस पर क्लिक करना है, ऑडियो पे मैच आउट का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको टैप कर देना है। अब यहाँ ऐड बीट का ऑप्शन आ रहा है, आपको बीट कहाँ कहाँ ऐड करनी है, जहाँ पे आपका ग्राफ ऊपर जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑडियो में क्लियरली दिख रहा है, कहीं कहीं पे लाइन पतली है ऑडियो की और कहीं कहीं मोटी है। तो जहाँ पे हमारी मोटी लाइन है तो और उसका एंड हो रहा है, मतलब मोटी लाइन होनी चाहिए और उसका एंड होना चाहिए, वहाँ पे आपको बीट लगा देनी है। जितने आपको दिख रहे हैं बीट के ऑप्शन वहाँ वहाँ आपको लगा लेना है। बाई चांस आपसे गलत लग जाता है then वहीं पे जहाँ पे आपने टैप करा है बीट, उसी के नीचे डिलीट बीट का भी ऑप्शन होता है, उस पर टैप करके आप उसे ठीक कर सकते हैं। मतलब कोई गलत बीट लगी है then उसे हटा देना, उसके बाद सही जगह पे बीट लगाना। और जहाँ बीच में ग्राफ बिल्कुल खाली होता है वहाँ पे एक भी पॉइंट नहीं लगाना है। जैसे मैंने यहाँ पे लगा दिया था गलती से, तो इसे मैं हटा दूंगा। जहाँ जहाँ मोटे ग्राफ है वहीं वहीं पे आपको पॉइंट लगाने हैं। अब पॉइंट आपको कहाँ तक लगाने हैं, पहले तो आपको 10 सेकेंड तक पॉइंट लगाने हैं। आप ऊपर टाइमलाइन में देख सकते हैं जहाँ पे अभी 7 सेकंड लिखा आ रहा है, वहाँ पे आपके 10 सेकंड लिखा आने लगेगा। और ये नहीं कि 10 सेकंड की स्टार्टिंग हो आप वहीं से चालू हो जाएंगे, नहीं, 11वें के शुरुआत में और 10वें के एंड में एक बीट आती है, एक ग्राफ आता है। अभी मैं आपको बता दूंगा जैसे जैसे मैं लगाता जा रहा हूँ। अभी के लिए आपको वही चीज़ देखनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 11वां सेकंड चालू हो गया है। ये यहाँ पे थोड़ा सा आगे करना है और यहाँ से ना एक मेन ग्राफ चालू होगा यहाँ से, तो यहाँ पे आपको एंड पॉइंट लगाना है। यहाँ तक हमारा ना पेंडुलम इफेक्ट लगने वाला है। इसके बाद आपको 8 पॉइंट और लगाने हैं। वो कहाँ पे लगाने हैं, जहाँ पे हमारा ग्राफ ख़त्म हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ना मतलब एक ढलान सी है, तो वहाँ वहाँ आपको ये पॉइंट लगाने हैं। ये आपके 10 सेकंड के बाद स्टार्ट होंगे और ये टोटल 8 पॉइंट्स होंगे, 8 जगह पे लगाने हैं जहाँ आपका ग्राफ नीचे जा रहा है। एक गड्ढा सा होता है, वहीं पे आपको ये पॉइंट लगाने हैं। 10 सेकंड के बाद गड्ढों पे और 10 सेकंड से पहले जितने पॉइंट लगाने हैं वो आपको ग्राफ के ऊपर लगाने हैं। सो स्प्लिट के ऑप्शन को भी अभी यूज़ करना है। स्प्लिट के ऑप्शन को यूज़ क्यों करना है, क्योंकि हमारी जो फ़ोटोज़ हैं वो बीट के अकॉर्डिंग सेट नहीं है। तो आपको फ़ोटो पे टैप करना है, then नीचे स्प्लिट का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, उस पर आपको टैप कर देना है। फिर आपकी फ़ोटो दो टुकड़े में हो जाएगी। और आपको फ़ोटो कहाँ कहाँ स्प्लिट करनी है ये भी बता दूँ। जहाँ जहाँ पे हमने ये येलो डॉट लगाए थे, बीट लगाई थी, वहीं वहीं पे आपको स्प्लिट करके एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर देना है। एक्स्ट्रा पार्ट हमें क्यों डिलीट करना है, क्योंकि हम एक फ़ोटो को एक बीट तक ही यूज़ करने वाले हैं। तभी मैंने आपको 49 फ़ोटोज़ ऐड करवाई थी, क्योंकि इस ट्रेंड में बनाने के लिए आपको 49 फ़ोटोज़ की ज़रूरत पड़ेगी और 49 फ़ोटोज़ की मतलब ज़रूरत पड़ रही है। तो आपके जो बीट लगे होंगे 10 सेकंड के बाद 8 लगे होंगे और उससे पहले जितने लगे होंगे वो होंगे, मतलब टोटल मिला के आपके 48 बीट्स होनी चाहिए। जहाँ जहाँ ग्राफ ऊपर जाएगा वो वाले सेक्शन भी कंप्लीट करने, 41 बीट्स वो होंगे, then 8 आपके होंगे नॉर्मल वाले। और बाकी का स्प्लिट का पार्ट आपको अच्छे से कर लेना है। जहाँ जहाँ आपके डॉट लगाए हैं, मतलब जहाँ जहाँ मैंने आपको डॉट लगाने को बोला है वहाँ पे जाना है, स्प्लिट पे टैप करना है, एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट, पॉइंट पे जाओ, फोटो पे टैप करो, स्प्लिट के ऑप्शन पे टैप करो, एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट, पॉइंट पे जाओ, फोटो पे टैप करो, स्प्लिट पे टैप करो, एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट। इसी तरीके से हमारी 49 फ़ोटोज़ हैं और 49 फ़ोटोज़ में हमें सेम चीज़ करनी है। I hope आपको यहाँ से ट्यूटोरियल इजी लग रहा होगा। जैसे मैंने बताया है उसी तरीके से फॉलो करना, आपकी वीडियो कम्प्लीटली बन जाएगी, वो भी बहुत आसानी से।
इसके बाद हमें इसका फॉर्मेट भी चेंज करना है, वो भी सीखेंगे, बट अभी के लिए ये पार्ट जो है हमारा इसे कंप्लीट करते हैं। जब तक मैं ये पार्ट कंप्लीट करता हूँ, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है then like कर देना, क्योंकि 70+ आपको Like complete करनी है इस वीडियो पे, ताकि मैं अगला जो tutorial है उसे ड्रॉप कर पाऊँ। और जो भी चैनल पर पहली बार आया है, अगर आपको अभी तक tutorial ईजी लग रहा है और आप चाहते हैं कि आप और आगे tutorial ऐसे देखें, then channel को सब्सक्राइब कर देना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए। तो यहाँ पे अब हमारी लगभग फ़ोटोज़ में हम स्प्लिट पार्ट मतलब स्प्लिट वाले ऑप्शन को यूज़ कर चुके हैं और थोड़ी सी जो भी बची हैं उन्हें भी कंप्लीट कर लेते हैं। सो एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, बट आपको अगर परफेक्ट रील बनानी है, मतलब रील पे देखो यार वही चलता है जिसकी रील प्रोफेशनल होती है, वरना आपको ना ही लाइक्स मिलेंगे ना ही comment वगैरह करेगा आपके मतलब रील पे। क्योंकि यार आप भी अगर दूसरे की रील देख रहे हो then आपने भी उसमें कुछ अच्छा देखा होगा, तब आप ये सीखने आए हैं। तो आपको यहाँ पे टाइम देना है, टाइम की कोई सी भी कंजूसी नहीं करनी है। 49 फ़ोटोज़ हैं, 49 की 49 अच्छे से सेलेक्ट करना, अच्छे से बीट लगाना और हर बार प्ले कर करके देखते रहना, ताकि आपको जो आउटपुट मिले वो बेटर मिले। अब यहाँ से मैं वीडियो को एक्स्ट्रा पार्ट जितना भी ये पार्ट है, मतलब 49 फ़ोटोज़ का हमें यही सेम चीज़ करनी है, तो यहाँ से मैं वीडियो का एंड कर देता हूँ और आगे के पार्ट की तरफ बढ़ता हूँ। सो अब बारी आती है फ्रेम की, क्योंकि अभी हमारा फ्रेम 9:16 का नहीं था, यह हमें शुरू में काम कर लेना था, बट कोई नहीं, अब कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको ना एक फॉर्मेट का ऑप्शन मिलेगा, उसके अंदर आपको 9:16 सेलेक्ट करके सारी फ़ोटोज़ को जूम कर लेना है। यहाँ पे भी आपका टाइम जाएगा, बट टाइम तो देना पड़ेगा यार, क्योंकि यहाँ पे 49 फ़ोटोज़ हम यूज़ कर रहे हैं और वो भी सेकंड बाय सेकंड चेंज होती हैं। तो आपको 49 की 49 फ़ोटोज़ को इस तरीके से जूम करना होगा। जैसे कि इन शॉर्ट के अंदर आपको अप्लाई टू ऑल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इसके अंदर वो ऑप्शन नहीं है, वरना ये काम हमारा एक मिनट में मतलब सॉरी एक सेकंड में हो जाता। बट यहाँ पे अप्लाई टू ऑल का ऑप्शन नहीं है, इसलिए हमें मैनुअली सारी फ़ोटोज़ को जूम करना होगा। और मैनुअली करने का एक फ़ायदा भी होता है, अगर आपकी कोई फ़ोटो होती है साइड से क्रॉप हो रही होती है, मतलब जूम करते टाइम फेस वगैरह क्रॉप हो रहा होता है, then वो चीज़ आपको दिख जाती है क्योंकि हम मैनुअली इस चीज़ को कर रहे हैं। बट अप्लाई टू ऑल में ये चीज़ दिक्कत देती है, कहीं कहीं हमारा फेस क्रॉप हो जाता है और हम उसे एडजस्ट नहीं करते हैं। तो ये चीज़ बहुत अच्छी बात है कि हम मैनुअली कर रहे हैं। सो इस चीज़ का भी एक प्लस पॉइंट है। हर चीज़ के पॉजिटिव वे में देखो यार, चीज़ें अच्छी हो जाती है, आसान हो जाती हैं। अब बढ़ते हैं अगले प्रोसेस की तरफ, क्योंकि हमने 49 फ़ोटोज़ को इस तरीके से 9:16 का कर लिया है। सो कॉम्बो एनिमेशन आपको कहाँ से लगाने के लिए मिलेगी, क्योंकि एनिमेशन मिसिंग थी इस वीडियो से, अब हमें एनिमेशन लगानी है। जो भी ट्रेंड में यूज़ हो रही है एज it is मैं आपको एनिमेशन बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एनिमेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा नीचे। तो सबसे पहले आपको एक फ़ोटो पे टैप कर देना है, एनिमेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। वहाँ से कॉम्बो सेलेक्ट करना है, कॉम्बो का ऑप्शन होगा उसे सेलेक्ट करना है। Then यहाँ पे डेस्कटॉप लेफ्ट करके एक बीट आपको देखने के लिए मिलेगी, उसे लगाना है। बट यार उसे आपको कहाँ पे लगाना है, जहाँ पे आपका ग्राफ नीचे जा रहा था ना, हम पहले उन 8 पॉइंट पे वो इफ़ेक्ट लगाने वाले हैं। बट यहाँ पे मैं आपको इफ़ेक्ट एक बार दिखा देता हूँ। डेस्टॉर्ट लेफ्ट करके भी है और राइट करके भी है, तो उसमें से आप कोई सा भी लगा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। दोनों इफ़ेक्ट सेम दिखते हैं, थोड़ा बहुत अलग है, बट ट्रेंड में दोनों ही यूज़ हो रहे हैं, तो आपको इन दोनों में से कोई सा भी लगा लेना है। बट यहाँ नहीं लगाना है, कहाँ पे लगाना है, जहाँ से हमने उस ग्राफ के नीचे की तरफ 8 पॉइंट लगाए थे, मतलब म्यूज़िक बीट के ऑप्शन में जाके जहाँ से हमने 8 पॉइंट ग्राफ के नीचे की तरफ लगाए थे, वहाँ से आपको उन फ़ोटोज़ में इस इफ़ेक्ट को लगाना है। बाकी की फ़ोटोज़ में हमारा अलग इफ़ेक्ट यूज़ होगा, उसके बारे में भी बात करेंगे। बट सबसे पहले आपको वो पॉइंट ढूंढना है जहाँ से हम ग्राफ, मतलब हमारा ग्राफ नीचे जा रहा था। तो यहाँ से हमारा ग्राफ नीचे जा रहा था, हम कॉम्बो के ऑप्शन में जाएंगे एनिमेशन के, और यहाँ पे डेस्टॉर्ट लेफ्ट करके जो ऑप्शन था हमारा उसे इनेबल कर देंगे। उस पर टच करते ही यहाँ पे एनिमेशन लगने लगेगी। इसी तरीके से बाकी की जितनी भी फ़ोटोज़ हैं, मतलब 8 फ़ोटोज़ हैं आगे पीछे की, उनमें हमें यही इफ़ेक्ट लगा देना है। सो अगर आपको ग्राफ वगैरह ढूंढने में दिक्कत होती है, then मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी, अगर आपको याद हो, कि 10 सेकंड के बाद 10 सेकंड का जो आखिरी एंड था और 11 की स्टार्टिंग थी, वहाँ से वो पॉइंट लगने चालू हुए थे ग्राफ के नीचे वाले। तो आप डायरेक्टली 10 सेकंड देख सकते हैं टाइमलाइन में कहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं, और वहीं पे आपको वो ग्राफ भी देखने के लिए मिल जाएगा जहाँ से पॉइंट नीचे जा रहा था, और वहाँ से आपको वो इफेक्ट लगा लेना है। अब बाकी की जो फ़ोटोज़ बची हैं उसमें आपको पेंडुलम नाम का इफेक्ट लगाना है। तो पेंडुलम नाम का इफेक्ट आपको कॉम्बो के ऑप्शन में ही देखने के लिए मिलेगा। कॉम्बो के ऑप्शन में जाना है, वहीं पे पेंडुलम ऑप्शन मिलेगा। बाकी की सारी फ़ोटोज़ जितनी भी बची हैं आगे की तरफ की, उन सभी में आपको पेंडुलम 1 या 2, इन दोनों में से आप कोई सा भी लगा सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी चले वो आप इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। दोनों ही पेंडुलम वाले इफ़ेक्ट हैं और दोनों ही reel में यूज़ हो रहे हैं। सो अब मैं एनिमेशन का जो सीन था, इसमें जो हम लगा रहे हैं एनिमेशन, उसको रिपीट कर देता हूँ। तो ये चीज़ अब की बार ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको एनिमेशन के ऑप्शन में जाना है, वहाँ पे कॉम्बो सेलेक्ट करना है, और कॉम्बो सेलेक्ट करने से पहले भी आपको वहाँ पे जाना है 10 सेकंड के एंड पे, जहाँ से हमारे 10 सेकंड की एंडिंग होती है और 11 की स्टार्टिंग होती है। वहाँ पे हमने पॉइंट लगाए थे ग्राफ के नीचे, जहाँ से हमारा ग्राफ नीचे जा रहा था, और वो पॉइंट टोटल 8 थे। तो उन पॉइंट्स पे आपको इफ़ेक्ट जो लगाना है उसका नाम है डेस्टॉर्ट लेफ्ट और राइट, तो उनमें से आप कोई सी भी लगा सकते हैं। ये काम कंप्लीट करते ही आपकी वीडियो एक्सपोर्ट के लिए तैयार हो जाएगी, तो इसे एक्सपोर्ट कर लेना। उसके बाद आप रील्स पे अपलोड कर पाएंगे। आपकी वीडियो कम्प्लीटली बन चुकी है, एक बार प्ले करके आपको दिखा देता हूँ।
सो अभी आपने वीडियो देख ही ली, आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारी रील बन चुकी है। जैसा कि ट्रेंड में यूज़ हो रहा था इफेक्ट, वही सारे इफेक्ट लगा के हमने भी इस रील को बना लिया है। अगर आपको tutorial ईजी लगा हो और इंटरेस्टेड लगा हो, अगर फ्यूचर में भी ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो then channel को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो का Like target को complete कर देना जो कि है 70+ likes का। बाकी आपकी मर्जी है जितने आपको करना है। comment करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। Thanks watching this video.